हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं GBCTI और मेरा नाम है Vikash Sir. और आज आपको मैं बताऊंगा save And Save As Me Kya Anter होता है। ये हो गया save का ऑप्शन और ये हो गया save as का अंतर, दोनों में क्या अंतर है वो आपको मैं डिटेल से आज समझाऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर अच्छा लगे हमारा वीडियो तो सब्सक्राइब करें। तो चलिए आइए चलते हैं। इससे पहले हम कुछ बना लेते हैं और बनाने के लिए हम जैसे कि हम यहाँ से कुछ भी बना लेते हैं और यहाँ से हमने बना लिया ये सिंपल सा कोई भी डिज़ाइन आप बना सकते हो। और बनाने के बाद इसमें कोई कलर कर देते हैं हम इसको। और इसके बाद एक ऑप्शन आता है यहाँ पर ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन, और इस पर क्लिक करके और इसको सेलेक्ट कर लेते हैं हम यहाँ से। सेलेक्ट करने के बाद शिफ्ट दबाएंगे और शिफ्ट दबाने के बाद माउस से क्लिक दबा के घुमाएंगे तो कुछ इस तरह से हमारा बन जाएगा। अच्छा लगता है ये देखने में हमें भी। तो इसके बाद ये बन गया हमारा। और बनने के बाद जो है हम यहाँ से जाते हैं save में। save में देखते हैं यहाँ से कर रहे हैं तो यही आ रहा है, सेम ऑप्शन आ रहे हैं। और इसके बाद हम एक बार save as में भी चल के देखते हैं क्या आ रहा है, और वहाँ पर भी सेम ही ऑप्शन आ रहा है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। तो जब हम यहाँ से save, जब हम यहाँ से हम save करते हैं तो दोनों में अंतर क्या है, अब मैं ये बताता हूँ कि पहले save किसी भी डॉक्यूमेंट्स अगर हम कोई बनाते हैं तो उसे save नॉर्मल किया जाता है, और कोई डॉक्यूमेंट्स अगर ऑलरेडी save है तो उसे दोबारा किसी और नाम से या डुप्लीकेट save करने के लिए save as का यूज करते हैं। और कैसे करते हैं हम देखते हैं। पहले हम क्या करते हैं, इसको हम save कर लेते हैं। इसका नाम हम कुछ भी रख देते हैं, जैसे कि मैंने रख दिया टिक टिक, मैंने इसका नाम रख दिया और यहाँ से हमने save कर दिया। इसके बाद save करने के बाद अगर हम इसे कितने बार भी save करें, आपसे नाम कोई नहीं ये पूछ रहा है, कभी भी नहीं पूछे, कितना बार भी आप इस पर क्लिक कर दो तो। और जैसे ही हम दोबारा किसी और नाम से भी इसे save करना चाहते हैं, और पहले वाला मैं सोचता हूँ बचा रहे वो भी रहे और न्यू भी हमारे पास आ जाए, तो हम यहाँ से हम इसमें न्यू के लिए हम कुछ और बना देते हैं एक बार, और इसमें हम कोई कलर कर देते हैं अलग सा। हम इसमें मैंने पीला कलर कर दिया और इसके बाद हम देखते हैं अगर हम save करेंगे तो उसी में save हो जाएगा। और न्यू पर हम चलते हैं तो न्यू पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो फिर दोबारा हमसे नाम पूछेगा, और यहाँ पर मैं टिक टिक वन डाल देता हूँ। जैसे मैंने टिक टिक वन डाला तो आपका यहाँ से आ गया आपका, और मैं इसे save कर दूँ दोबारा। तो आप जब यहाँ पर मैंने जहाँ पर save किया तो वहाँ पर चलते हैं, देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप दोनों save है।
टिक टिक वन और टिक टिक दोनों से save है, मगर क्या हुआ, save एज करने समय न्यू save करने का ऑप्शन मिल जाता है और डुप्लीकेट save करने का ऑप्शन मिल जाता है हमें। किसी और नाम से जो save है ऑलरेडी उसे किसी और नाम से save करने के लिए हमें मिल जाता है। ये वाला हो गया टिक टिक वन और ये वाला हो गया टिक टिक का ऑप्शन। तो मेरा वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट में बताएं, और इसमें कुछ भी इम्प्रूव करना हो तो आप मुझे सजेस्ट करें कमेंट करके। वीडियो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।